दोस्तों, अगर आपको भी अपने वीडियो में thumbnail लगाते समय इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम या इशू देखने को मिलता है तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपनी इस प्रॉब्लम या इशू को ठीक कर सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा और ध्यान से देखें जिससे आपको समझ में आ जाए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। तो इसके लिए आपको दोस्तों यहाँ नीचे वेरीफाई ऑप्शन लिखा हुआ दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक करना है। तो उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो फिर अब आपको यहाँ पर अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे अपना फ़ोन नंबर डाल लेना है। तो फ़ोन नंबर को डालने के बाद आपको यहाँ नीचे दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला ऑप्शन है टेक्स्ट मी और दूसरा ऑप्शन है कॉल मी। तो दोस्तों अगर आप यहाँ टेक्स्ट मी ऑप्शन सेलेक्ट करते हो तो आपको कोड मैसेज किया जाएगा और अगर आप यहाँ कॉल मी ऑप्शन को सेलेक्ट करते हो तो आपको कॉल करके कोड दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ टेक्स्ट मी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे गेट कोड ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपने यहाँ पर जो फ़ोन नंबर डाला था उस पर एक कोड आएगा, आपको उस कोड को यहाँ पर डाल देना है। तो कोड डाल देना के बाद यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई देगा फ़ोन नंबर वेरीफाई। तो दोस्तों अब आपकी प्रॉब्लम यहाँ सॉल्व हो चुकी है। तो दोस्तों अब मैं आपको यहाँ दोबारा thumbnail ऑप्शन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर thumbnail लगाते समय जो पहले प्रॉब्लम या इशू दिखाई दे रहा था वो प्रॉब्लम यहाँ पर अब आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो से कुछ भी सीखने मिला हो तो लाइक कर देना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। जब तक के लिए take care and bye bye.